सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बिना डॉक्टर की सलाह की कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह जरूर लेनी है, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे fourderm Cream के बारे में, जो कि स्किन की समस्याओं के लिए यूज़ होती है। ये एक प्रकार की एंटीबायोटिक और एंटी फंगल मेडिसिन है जो कि स्किन की सभी प्रकार की समस्याओं के लिए यूज़ होती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे fourderm Cream का उपयोग कब किया जाता है, कौन-कौन सी बीमारी में ये क्रीम यूज़ कर सकते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं और ये मार्केट में कितनी पैकेजिंग में मिलती है, सावधानियां क्या रखनी चाहिए, पूरी डिटेल से हम fourderm Cream के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिएगा, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। मैं हूं आपका दोस्त Prajapati Vikas, pharmacist and drug consultant. चलिए बात करते हैं fourderm Cream के बारे में। fourderm Cream मार्केट में तीन पैकेजिंग में मिलती है। ये पाँच ग्राम की पैकेजिंग में, दस ग्राम की पैकेजिंग में और बीस ग्राम की पैकेजिंग में मिलती है। तीन पैकेजिंग इसकी अवेलेबल होती है। अब बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में, क्या-क्या उपयोग है। देखिए, fourderm Cream के अंदर चार मेडिसिन कॉम्बिनेशन में दी गई है और ये स्किन के इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में यूज़ होती है। जब भी स्किन पर किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन होता है तो उसके इलाज में ये देते हैं। अब चार मेडिसिन कौन-कौन सी हैं, इसमें एक तो clobetasol propionate है, neomycin sulphate है, miconazole nitrate है और chlorhexidine gluconate है। चारों मेडिसिन कॉम्बिनेशन में दी गई है। तो इसके अंदर neomycin एंटीबैक्टीरियल है, miconazole एंटीफंगल है, chlorhexidine एंटीसेप्टिक की तरह काम करता है और clobetasol स्टेरॉइड मेडिसिन है। तो ये जो स्किन की समस्या होती है, जैसे कि स्किन पर बैक्टीरिया की वजह से इन्फेक्शन हो जाता है, फंगस की वजह से इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसके इलाज में ये क्रीम यूज़ की जाती है। वो कौन-कौन सी समस्या है वो आगे हम बात करते हैं। तो जब भी स्किन पर रेडनेस होती है, जलन होने लगती है, सूजन आ जाती है, लालिमा हो जाती है, तो उसके इलाज में ये जो fourderm Cream है यूज़ की जा सकती है। इसके अलावा सोराइसिस जब भी होता है स्किन पर, देखिए सोराइसिस में क्या होता है, त्वचा पर लाल परतदार चकत्ते होने लगते हैं, तो सोराइसिस के इलाज में fourderm Cream यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा त्वचा पर जब भी परतदार चकत्ते होते हैं और उनमें अगर खुजली हो रही है तो उसको डर्मेटाइटिस बोलते हैं और डर्मेटाइटिस के लिए भी ये क्रीम प्रिस्क्राइब की जा सकती है। इसके अलावा दांत जब भी होते हैं, त्वचा पर रिंग टाइप बनने लगते हैं, उसमें खुजली होने लगती है, जलन भी होने लगती है, तो दांत के इलाज में भी ये क्रीम यूज़ कर सकते हैं। खुजली जब भी होती है तब भी ये लगा सकते हैं। और पेनिस पर इन्फेक्शन होता है टिप पार्ट पर, तो उसके लिए भी ये क्रीम प्रिस्क्राइब की जा सकती है। वैसे तो इसके लिए दूसरी क्रीम भी अवेलेबल होती है, लेकिन fourderm Cream भी यूज़ की जा सकती है। इसके अलावा ये एथलीट फुट की समस्या के लिए भी यूज़ होती है। जब भी पैरों की अंगुलियों के बीच में इन्फेक्शन हो जाता है बैक्टीरिया की वजह से, फंगस की वजह से, तब भी ये क्रीम लगा सकते हैं। इसके अलावा ये जो क्रीम है एक्जिमा के ट्रीटमेंट में भी यूज़ होती है। देखिए एक्जिमा में क्या होता है, त्वचा पर सूजन आने लगती है, खुजली होने लगती है, दरारें आ जाती है या फिर खुरदरापन आने लगता है, तो एक्जिमा के ट्रीटमेंट में भी fourderm Cream यूज़ की जा सकती है। अब बात करते हैं fourderm Cream के बारे में और डिटेल से, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सारे ही साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलेंगे जो भी मैं यहाँ पर बताऊँगा, उनमें से कुछ साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है, उनसे कंसल्ट भी करना है। तो इसकी वजह से देखिए, एक तो ईचिंग हो सकती है त्वचा पर, इसके अलावा थिनिंग ऑफ स्किन, त्वचा जो है वो पतली हो सकती है और उसमें ईचिंग होने लग सकती है और बर्निंग सेंसेशन हो सकता है। जिस भाग पर जहाँ पर त्वचा इन्फेक्टेड हुई है, जहाँ पर हम ये क्रीम लगाएंगे वहाँ पर बर्निंग सेंसेशन हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है और इरिटेशन हो सकता है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं, तो ये देखने को मिल सकते हैं। और fourderm Cream जो है एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, बाहरी भागों पर, त्वचा पर जब भी इन्फेक्शन होता है तो उसके लिए आप ये क्रीम लगा सकते हो। अब बात करते हैं fourderm Cream के बारे में, इसकी प्रिकॉशन क्या रखनी चाहिए। जब भी आप इस क्रीम को यूज़ करते हो तो क्या-क्या सावधानियाँ आपको रखनी है। सबसे पहली सावधानी तो ये है कि जिनको भी इनके इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, जैसे कि fourderm Cream के अंदर clobetasol propionate है, neomycin है, miconazole है और chlorhexidine gluconate है, इनसे अगर एलर्जी है तो उनको ये क्रीम यूज़ नहीं करनी चाहिए, डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए ताकि उनको कोई दूसरी क्रीम प्रिस्क्राइब की जा सके। इसके अलावा जब भी आप इस क्रीम का यूज़ करते हो तो सबसे पहले जिस भाग पर कोई भी इन्फेक्शन हुआ है तो उस भाग को आपको पहले साफ़ करना है, फिर ये क्रीम अप्लाई करनी है। और इसको क्रीम जब भी आप अप्लाई करते हो तो धीरे और हल्के हाथों से अप्लाई करनी है और ज़्यादा देर तक आपको जो है अंगुली से उस क्रीम को लगाते टाइम घुमाना नहीं है, हल्के हाथों से उसको लगाना है। तो इस तरीके से fourderm Cream का उपयोग किया जाता है। और आप सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बिना डॉक्टर की सलाह की कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर या pharmacist की सलाह ज़रूर लेनी है, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। आप सभी को पता चल गया होगा fourderm Cream के उपयोग, साइड इफेक्ट, सावधानियाँ और पैकेजिंग के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।